हेलो स्टुडेंट्स चैनल डाउट हट के मोस्ट इंपोर्टन्ट सीरीज में एक बार फिर आपका स्वागत है आज हम चेप्टर 15 के मोस्ट इंपोर्टन्ट कुश्चन्स को करेंगे तो आए परसंद संख्या एक से शुरुवात करते हैं परसंद संख्या एक है निमित कतनों को पूरा कीजिए यह पर पांच पर देवी हाई इनकों में खरिस्थान को बढ़ना है पहला है गठना एक की प्रायकता जमाह गठना इप not की प्रायकता का योग कितना होगा तो ऐच्ष्यों बद्द्द किसी भी गठना के होने की प्राइक्ता और ना होने की प्राइक्ता का जो जोड़ होता है वो एक की वरावर होता है यह आ जाएगा एक सेटिंड पार्ट है उस गठना की प्राइक्ता जो गटित नहीं हो सकती खालिस्तान है ऐसी गठना खालिस्तान कहलाती है किसी भी गटना के ना होने की प्राइक्ता होगी वो होगी 0 जो गटना नहीं हो सकती उसकी प्राइक्ता होगी 0 क्योंकि प्राइक्ता होती है वो 0 से लेकर के 1 तक होती है 0 से लेकर के 1 तक तो किसी भी गटना के गटित होने की प्राइक्ता 1 होती है और गटित ना होने के प्रायक्ता जीरो और ऐसी गट्ला कहला है जिसका गट्यत होना निश्चित है जो कनफर्म है उसकी प्रायक्ता होगी एक क्योंकि अधिक से अधिक maximum जो प्रायक्ता होती है वो एक होती है और ऐसी गठना कर लाएगी निश्चित या संभव ऐसी गठना कर लाएगी निश्चित किसी प्रयोग की सभी प्रागमबिक गठना की प्रायक्ताओं का योग कितनी भी गठना है उन सभी की प्रायक्ताओं का जो योग आएगा वो आएगा एक क्योंकि अधिक से अधिक प्रायक्ता होती है एक जिसमें आएगा एक फिफ्ट पार्ट है किसी घटला की प्रायक्ता खालिस्तान से बड़ी या उसके बराबर होती है तथा खालिस्तान से छोटी या उसके बराबर होती है किसी भी घटना की प्राइकता होती है वो 0 से लेकर रेके 1 तक होती है तो 0 या 0 से बड़ी और 1 या 1 से छोटी 0 से छोटी नहीं हो सकती नेगटीव नहीं हो सकती और ना ही 1 से बड़ी हो सकती तो यहाँ पर आएगा फैस्ट पें जीरो से बड़ी या उसके बराबर तथा एक से छोटी या उसके बराबर या यह कह सकते हम जो प्राइकता होती है किसी भी गटना की वो जीरो से लेकर के एक तक होती है जीरो या जीरो से बड़ी एक या एक से छोटी नेक्स्ट कुश्चन है इमलिक्त में से कौन सी संख्या किसी गटना की प्राइक्ता नहीं हो सकती यहाँ पर हमें चारोप संदिये हुए हैं और यह पूछा है कि इमें से कौन सी संख्या किसी गटना की प्राइक्ता नहीं होगी तो अच्छों मैंने पढ़ाय था कि प्राइक्ता वो होती वो 0 से लेगर के 1 तक होती है जो प्राइक्ता किसी भी गट्रा की प्राइक्ता होगी वो 0 से लेगर के 1 तक 0 या 0 से बड़ी 1 या 1 से छोटी होगी तो यहाँ पर जो पहला पार्ट है दो बटा ती ए ओप्षन है जो वह दो बटा ती तो दो बटा ती है वो जीरो से बड़ा और एक से क्या है छोटा जीरो और एक के बीच में है तो यह हो सकती है second part is b minus 1.5 अब यहाँ पर संख्या है वो minus में negative number है तो यह क्या है 0 से छोटी क्योंकि negative number कोई भी 0 से क्या होता है छोटा तो यह किसी भी गटना की प्रायक्ता नहीं हो सकती क्यों क्योंकि जो प्रायक्ता होती है वो 0 से बड़ी 0 या 0 से बड़ी होती है लेकिन यह क्या 0 से छोटी तो यह प्रायक्ता नहीं होगी c part 15 यह हो सकती है क्योंकि इसका मान 0 से क्या है बड़ा और 1 से छोटा जो d part 0 दस्मलो 7 यह भी किसी गटना की प्रायक्ता हो सकती है क्यों किसका मान है उस जीरो से लेकर के एक तक है एक से बड़ा नहीं है और जीरो से छोटा नहीं है तो बी पार्ट है जो माइनस एक दसवलो पांच ये किसी गटना की प्राइक्ता नहीं हो सकती क्योंकि ये मान जीरो से छोटा है थर्ड कुश्चन है यदि P E बरावर 0,10,05 तो E नहीं की प्राइक्ता क्या होगी यहाँ पर हमें किसी गटना की प्राइक्ता दे रखी है 0,10,05 तो उसी गटना की नहीं होने की प्राइक्ता क्या होगी वो बतानी है हमने पढ़ाए था कि किसी भी गटना के गटने की प्रायकता और उस गटना के नहीं होने की प्रायकता का जो जोड होता है वो एक के वराबर होता है E- Alt का मतलब है E. नहीं तो गटना के घटित होने की प्रायक्ता और गटना के घटित नहीं होने की प्रायक्ता का जोड़ है वो एक के बराबर हैं तो यहां से हम P.E कमान रखेंगे 0.05 जमा P.E. बार यह कहें के E. नहीं E नहीं होने की प्राइक्ता बराबर एक यहां से P E बार कमान आजाएगा एक घटा 0.05 यह कह सकते हैं कि E नहीं की प्राइक्ता बराबर होगी 0.095 यह हो जाएगा E नहीं होने की प्राइक्ता Question No.4 है यह दिरा होगा है कि तीन विद्यार्थियों के एक समों में से दो विद्यार्थियों के जनम दिन एक ही दिन नहीं होने की प्राइक्ता 0.10.092 है इसके क्या प्रायक्ता है कि इन दो विद्यार्थियों का जनव दिन एक ही दिन हो यह कुश्चिन बिल्कुल पहले वाले जैसा है यहाँ पर किसी गटना के ने होने की प्रायक्ता भी रखी है और उसी गटना के होने की प्रायक्ता में बतानी है हमें पता है कि किसी भी गटना के होने वह ना होने की प्रायथता का जोड़ वो एक के वराबर होता है यहां प्रहमाल लेते हैं कि जो E है वो हमारे पास विद्यार्थियों का जनम दिन एक ही दिन होने की गटना विद्यार्थियों का जनम दिन एक ही दिन होने की गटना अब हमने वान लिया E तो हमें दिया हुआ कि एक ही दिन नहीं होने की प्रायकता तो यहां से हमें की जो क्या जो करनिंदीन एक ये दिन ने होने की घटना हुझे जो करना हों यह इसी P-E bar P-E bar का मतलब है विद्यार्थियों का जो जोने दिन एक ये दिन ना होने की प्राइक्ता ब्रावर है 0.992 और यहां पर हमी निकानली है PE यानि कि विद्यार्थियों का जनम दिन एक ही दिन होने की प्राइकता तो इस उत्र से PE ब्रावर यहां कह सकते हैं कि PE जमां PE बार 0.992 ब्रावर 1 और यहां से हमारे पास PE आ जाएगा 1 घटा 0.992 यह कह सकते हैं कि घटना के घटित होने की प्राइकता घटना क्या थी कि द्यार्थियों का जनम दिन एक दिन होने की जो प्राइकता होगी वो हो जाएगी 0.008 यहां पर हमने विद्यार्थियों का जनम दिन एक दिन होने की घटना को मानेंगे E बार नेक्स्ट कुश्ण करते हैं एक थेले में तीन लाल और पांच काली गेंदे हैं इस थेले में से एक गेंद या दरच्छा निकाली जाती है या दिरच्छा का मतलब है बच्चों कि बिना किसी जादा सोचे समझे कि थेले में आद दिया और निकाल ली बिना किसी प्री प्लांड के वो कलाईगी या दिरच्छा इसकी प्राइक तक क्या है कि गेंद नमबर एक लाल हो नमबर दो लाल नहीं हो नमबर त्री काली हो या काली नहीं हो लाल गेंदे तीन है काली गेंदे पांच है तो थेले में कुल गेंदे हो जाएगी तीन जबाँ पांच आठ यानि कुल आठ गेंदे थेले के अंदर है इन आठ में से एक गेंदे को निकला जाता है सबसे पहले प्राइक्ता बतारी हैं हमें कि गेंदे लाल होगी तो पी लाल यहाँ पर गटना है लाल होने की तो पी लाल का मतलब है लाल होने की प्राइक्ता यहां पर लाल गेंदे के अलू कुल प्रिणाम है तीन क्योंकि कुल लाल गेंदे है तीन तो तीन बटे और कुल संभावित प्रिणाम टोटल प्रिणाम कितने होगे यहां पर आठ क्योंकि कुल गेंदे है आठ तो तीन बटे आठ second part करते हैं लाल नहीं हो अब लाल होने की प्राइक्ता अमारे पास है तीन बटे आठ तो लाल नहीं होने की प्राइक्ता क्या होगी एक गटा तीन बटे आठ इस उत्तर से पी जमा पी ए और बराभर एक तो यहां से पी लाल नहीं इसकी प्राइक्ता हो जाएगी एक घटा तीन बटे आठ या जाएगा पांच बटे आठ धरड़ पार्ट करते हैं काली हो, काली गेंद होड़े की प्राइकता क्या हो दी पी काली गेंद अब काली गेंद के अनुकुल प्रणाम है यहाँ पर पांच क्योंकि काली गेंद हैं पांच तो पांच में इसी को यह काएगी बटे कुल संभावित प्रणाम कुल संभावित परणाम यहां पर है 8 कुछ गेंदे है 8 तो 5 बटे 8 4th part करते हैं इसका कि P काली नहीं हो इसकी प्रायक्ता क्या होगी वह शुतर लगाएंगे 1 घटा काली होने की प्रायक्ता तो 1 घटा 5 बटे 8 यह आज आएगा 3 बटे 8 तो यह हो जाएगी काली नहीं होने की प्रायक्ता कुछ नमर 6 है एक पासे को एक बार फ्हेका जाता है निमिलिक को प्राप्त करने की प्रायक्ता ग्यात किजिए जो पासे के उपर संख्या ही होती है एक से लेगर के 6 तक नमर 8 एक अबाजे संख्या नमर 2 और 6 के बीच कोई संख्या नमर 3 एक भी संख्या नमर 4 एक संख्या और नमर 5 एक बाजे संख्या आने की प्रायक्ता क्या होगी तो पासे के उपर संख्या ही होती है एक से लेगर के 6 तक तो हम कहेंगे कुल संभावित प्रणाम कुल संभावित प्रणाम हो जाएंगे छे फेस्ट पार्ट को खरते हैं एक अभाजे संख्या की प्राइक्ता क्या होगी P अभाजे इसका मतलब है अभाजे संख्या आणी की प्राइक्ता अब एक से लेकर के 6 तक कितनी संख्याई अबाज्ये हैं अबाज्ये संख्याई वो होती हैं जो एक और स्विम के अलावा खुद के अलावा किसी से बाग ना हो जैसे 2, 3 और 5 ये हैं अबाज्ये संख्याई इनके पुर्ण खड़ है वो एक और खुद के लावा कोई और नहीं है दो तीन और पांच तो संख्या हमारे पास होगी तील तो अब आज़े संख्या के अनुकुल प्रणाम हो जाएंगी तील और कुल संभावित पेरणाम है छे तो तीन बचे चे या कहें एक बटा दो सेकंट पार्ट करते हैं दो और चे बीच कोई संख्या दो एंच चे के बीच संख्या दो एंच छे के बीच की संख्या कोड़ से हो जाएगी तीन, च्यार और पांच तो यहाँ पर दो एच्छे के बीच की संख्याओं के अनुकुल प्रड़ाम हो जहेंगे तीन, बटे कुल समाथ प्रड़ाम छह, एक पटा, दो थर्ड पार्ट है, एक विशम संख्या पी विसम संख्या या यह कहें के विसम संख्या आने की प्राइकता अब पहरे देखेंगे विसम संख्या हैं कितनी एक से च्छे तब विसम संख्या हैं वो होती हैं जो दो से भागन ना हो एक तीन और पांच यह तीन संख्या हैं जो दो से भागन नहीं होती एक तीन और पांच तो इस समसंख्या के अनुकुल प्रणाम हो जाएंगे तीन और कुल समाज प्रणाम है छे तो एक बटा दो फॉर्ट पार्ट है एक समसंख्या पी समसंख्या या कहें कि समसंख्या आने की प्राइक्ता समसंख्या है वो होती है जो दो से भाग होती हैं एक से छे त तक ऐसी संक्याओं हैं दो च्यार और च्छे तीन संक्याओं ऐसी हैं जो सम्झ हैं तो समं described के आनों किल परिद्णाम हो जाएंगे तीन और कुल समध्णाम है छे एक पट ऑड दो किस्ट पाड़ करते हैं एक बाज्जे संख्या पी बाज्जे संख्या आने की प्राइकता क्या होगी है अब बाज्जे संख्या वो होती हैं जो बाज्जे नहीं है यह कहें कि वो संख्या हैं जिनके ब्रणखंड दो से क्या हैं जादा एक और खुद के अलावा भी किसी वो संख्या से बाग होती हों जैसे च्यार और छे एक सी च्छे तक हम सिर्फ देख रहें एक से च्छे तक क्योंकि पासे पर संख्या एक से च्छे तक होती हैं तो इनमें च्यार और छे दो ऐसी संख्या हैं जो बाज्जे हैं तो यहां पर बाज्जे संख्या के अनुकल प्रणाम हो एक बटा टीन नेश्ट कुश्चन है 52 पत्तों की अच्छी प्रकार से फैटी के ये गड़ी में से एक पत्ता निकड़ा जाता है निमलिक्त को प्राप्ट करने की प्राइकता ग्याद कीजी यहाँ पर हमें अलग-अलग प्राइकता हैं ग्याद करनी है बट्रिया पर ये तास के पत्तों का खेल है पहले हम तास के पत्तों के बारे में अच्छी तरह से समझ लेते हैं खुल पत्ते होते हैं 52 52 पत्तों में से 13 पत्ते होते हैं चुड़ी के 13 पत्ते होते हैं पान के थेरे पत्ते हैं वुकम कर और थेरे पत्ते ही होते हैं एट करें खुल पत्ते हो जयेंगा मारे पास बावन अभी कंप पार्ट को अलगते हैं लान रण का बादक न डरता है तो पी लाल रंग का बादशा यह कहें कि लाल रंग के बादशा के आणे की प्राइकता क्या हुई जब उस गड़ी में से हम एक पत्ते को निकालते हैं अब देखिए बहुन पत्तों के अंदर से लाल रंग के बादशा कितने होंगे लाल रंग के पत्ते होते हैं 26 चुब यह कारण होता है काला पान कारण होता है लाल हुकम कारण काला सभी पत्ते काले होते हैं इट के सभी पत्ते लाल होते हैं तो यहां से हम कह सकते हैं कि 26 पत्ते को यहां पर लाल रंके हैं और 26 पत्ते ही काले रंके हैं अब यहां कुछ है लाल रंग का बादिशा अब हरे एक के अंदर एक एक बादिशा होता है इंचारों के अंदर एक एक बादिशा होता है तो लाल रंग के बादिशा होंगे पान के अंदर और एक एट के अंदर तो कुल दो बादिशा लाल रंग के तो लाल रंग के बाद से पार्ट करते हैं, एक फेस कार्ड, पी एक फेस कार्ड, फेस कार्ड का मतलब है तस्वीर वाले पत्ते, उसके अंदर कितने हैं? जब देखे हैं, चिड़ी के अंदर तस्वीर वाले पत्ते हैं, एक फेस कार्ड, तो कुल फेस कार्ड या कुल तस्वीर वाले कार्ड हो रहे गेगी? 12 की प्रतेग में होते हैं 3-3 तो 12 12 बटे कुल संभावित प्रणाम है हमारे पास कुल पत्ते बावन है तो हम कह सकते हैं यहां से कि कुल संभावित प्रणाम बराबर बावन थर्ड पाट करते हैं लाल रंग का फेश कार्ड पी लाल रंग का फेश कार्ड या तस्वीर वड़ा पत्ता अब फेश कार्ड में बता था कि फेश कार्ड है टोटल प्रतेग में 3-3 तो 12 अब 12 में से लाल रंग के लाल रंग के उंगे पान के अंदर और 8 के अंदर 3 और 3 6 तो 6 बटे 52 ये कहिए कि 3 बटे 26 चोथा पाट है पान का गुलाम पी पान का गुलाम अब पान का गुलाम तो एक ही होता है इसके अंदर तो ये गुलाम प्रतेक में एक होता है तो पान का गुलाम एक ही होगा तो एक बटे बावन नेक्स्ट पार्ट है हुकम का पत्ता पी हुकम का पत्ता अब यहां पर कुल हुकम के पत्ते होते हैं तेरे तो तेरे बटे बावन इट की बेगम पी इट की बेगम बेगम होती है परते के अंदर एक एक अमसे पुछे इट की बेगम इट की बेगम भी होगी एक बटे बावन नेक्स पार्ट है साथ महां काले रंग का पाधिशा पी काले रंग का बाधिशा है अब बाधिशा होता है वो परते के अंदर एक होता है हमसे पूछा काले रंग का बाधिशा हो जाएगा एक चुडी का और एक हुकुम का तो काले रंग के बाधिशा हो जाएंगे एक काले के कि प्रैक्ट प्रैक्प्राइक्प्राइक तो स mail यह लोगल होत on सबस्कें अब करेंगे प्यूश्य कर नहीं कि इसके यह सकते हैं किहां यहाथ कुछ अला नि-दय फिरन करते हैं और शूरे समस्क्राइब मेंलपता चारायि सब्सक्राइब बाउन को इसकी आधि किसी कटरमियुत अच्छनकरत थे पैंनों में मिल गय है कि वोग देखकर एक नहीं बता जा सकता कि कोई पैन खराब है या अच्छ क्षा इस मिषैन में से एक पैन यह तरचे निकाड़ा जाता है निकाड़े पैन के अच्छा उनें और खराब उने की प्राएक्टा क्या होगी हमारे पास खराब पैन है बारे अच्छे पैन है एक सो बतीस कुल पैन मिलने के बाद कुल पैन हो जाएंगे एक सो बतीस जमा बारे बराबर एक सो चवारे इस कुल संभावित परणा क्योंकि जो भी पैन हम जिकाड़ेंगे ख़डा गोई अच्छा औरी संभावित परणा क्या हो ज़िख़या अच्छे पैन है यहां पर एक सो बतीस तो हम निकाड़ेंगे 132 में CEO एक अच्छा पैनाएगा तो अच्छे पैने के अनुकुल प्रिणाम हो जाएंगे 132 और कुल समभाईत प्रिणाम है 144 यहाँ जाएगा 11 बटे बाल है ka next कलते हैं फिर second पार्ट खराब होने की प्राइक्ता अभिए पिइक हान्य खराब पैन की जो हमने पैन निकाड़ा हो पैन खराब होगा इसकी प्राइकता क्या होगी खराब पेन हमारे पास है बारे तो बारे में से आएगा तो खराब पेन क्या अनुबल प्रिणाम हो जाएंगे बारे बटे कुल संबार्थ प्रिणाम है 144 यह हो जाएगा एक बटे बारे कुश्य नमर 9 है एक पेटी में 90 डिस्क हैं जिन पर एक से 90 संख्याइं लिखी हुई है यदि इस पेटी में से एक डिस्क को यातरिछे निकाला जाता है तो प्रैक्ता ग्याद कीजिए कि इस डिस्क पर अंकित होगी दो अंकों के एक संख्या एक पूर्ण रग संख्या और पांच से विपाज है एक संख्या तो यहां से कह सकते हैं कि कुल संभावित प्रिणा है बराबर होंगे नबबब क्योंकि हम इसके अंदर से कोई भी डिस्क निकालेंगे तो वो इस नबबब में से कोई न कोई आएगी प्रेश्ट पार्ट करते हैं दो अंकों के एक संख्या पी दो अंकों की संख्या कि दो अंकों के संख्या आने की प्रायकता क्या होगी यानि हम उसमें इसके डिस्क निकालेंगे तो इस डिस्क के ऊपर कोई दो अंकों की संख्या लिक्षी होगी यानि दो से शुरू होकर के नब्बे तक और यह हो जाए है हमारे पास 81 दस से लेकर के नब्बे तक तो कुल जो इसके तो दो अंकों की संख्या के अनुपल प्रेणाम हो जाएंगे 81 और कुल संभाईत प्रेणाम हैं नब्बे हैं यह कहें 9 बटा 10 सेक्विड्र पार्ट है एक पूर्ण वरग संख्या ली कि विसके और यह पूर्ण वरक संख्या लेकर करके नब्बे तक पूर्ण वरक संख्यान कोंगा वरग जो किसी पूर संख्या का ही वरग हो जैसे च्यार एक पूर्ण वरग संख्या है तो हुआ सकते हैं तो एक होसे हैगी एक पूर्ण संख्या एक का वरग एक होता है एक के बाद चार है, नो है, सोड़ है, पच्चिस, छप्टिस, पने चास, चोंसर्ट, एक आसी ये संखें एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, यहीं नो संखें ऐसी हैं जो एक से लेकर नब बदेख पूर्ण संखें हैं यह संखें किसी पूर्ण संख्या का ही वरग हैं तो अनुपल प्रणाम हो जाएंगे, नो और सम्भावी प्रणाम हैं संभावी प्रणाम नब बै, जहां कह सकते हैं कि, एक वटा, दस तिसरा पार्ण है, पांट से विवाज्चे, एक संख्या पी पांच से विवाज्य संख्या इसकी प्राइक्ता क्या होगी कि उस डिस्क के उपर को ऐसी संख्या आएगी जो पांच से विवाज्य तो होती हो तो जो एक से लिगर करके नबवत है कि पांच से विवाज्य संख्या है कौन कौन सी होगी पांच होगी 10, 15, 20, 25, 25 ये संख्यां बारी पास होजेंगी 18 और कुल समय परिणाम है नप्वे यानि पांच सी विबाज्ये और कि अनुकुल परिणाम है वह 18 और कुल समय परिणाम है नप्वे यह होजेगा 1 बटे पांच next question है एक बच्चे के पास एक ऐसा पासा है जिसके फलकों पर निविक्स अक्सर अंफित हैं A, B, C, D, E और A जोगि पासे के अंदर 6 फलक होते हैं इस पासे को एक बार फैका जाता है इसकी क्या प्राइक्ता होगी कि हमें A प्राप्त हो या D प्राप्त हो पासे के उपर कुल 6 फलक होते हैं उसके उपर 6 अक्सर लिखे हुए हैं A, B, C, D, E और A तो कुल संभावित प्राइक्ता हो जाएंगे 6 अब मैं निकाला है प्राइक्ता A प्राप्त लोड़ी इस पासे को एक बार फैक्ता है तो एक बार अगर पासे को एक हैं फैक्के निक है तो उसके लिए जो कुल समाथ प्राइक्ता होते हैं वो 6 होते हैं तो P A प्राप्त हो अब देखी यहां पर जो A है वो कितनी बार है दो बार इन 6 फलकों मेंशे 2 फलकों पर A लिख्या हुआ है तो A के अनुकुल प्रणाम हो जाएंगे 2 और कुल सम्भाइद प्रणाम है 6 या कहीं 1 बटा T Second Part है D प्राप्ट हो P D प्राप्ट यानि D प्राप्ट होने की प्राइपता अब इन फलकों में A की फलक के उपर D लिख्या होआ है तो D के अनुकुल प्राप्ट हो जाएंगे 1 और कुल सम्भाइद प्राप्ट है 6 तो एक प्राप्ट प्राप्ट या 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 आएगा या प्राप्ट कम से कम एक बार आएगा बच्वेश कुष्चन में एक पासे को दो बार फैक्या गया है तो एक पासे को हम दो बार फैके या दो पास्टों को एक साथ फैके दोनों ही केस में जो कुल समभावित पर नाम होंगे वो होंगे 6 गुना 6, 36 तो यहां पर हमारे पास कुल समाथ पर नाम हो जाएंगे 36 प्रैक्ता बतानी है कि 5 किसी बार में नहीं आएगा ऐसे कौन कौन सी गटना ही इसके अंदर जिनके अंदर 5 एक बार भी नहीं आएगा या फिर 2 पार नाम है कि 5 कम से कम एक बार आएगा मतलब कम से कम एक बार का मतलब है कि वो गटना है जिनके अंदर 5 एक बार आए या एक से जादा बार भी आए, लेकिन कम से कम एक बार जरूर आए यहां पर एक पासे को दो बार है क्या गया है आप पहले हम सबसे पहले लिख लेते हैं कि कुल संभावित प्रिणाम कौन-कौन से होगी 36 प्रिणाम कौन-कौन से होगी तो पासिव जम फैकेंगे दो बार तो हो सकता है कि पहली बार में आए एक और दूसरी बार में आए एक पहली बार में आए एक और दूसरी बार में दो या पहली बार में एक दूसरी बार में टीन इसी प्रकार पहली बार में एक दूसरी बार में च्यार या एक पांच या ए दूसरी बार में दो, या पहली बार में दो, दूसरी बार में तीन, या पहली बार में दो, दूसरी बार में चार, इस्ट्रेस हो सकता है। एक या पहली बार में चार दूसरी बार में दो पहली बार में चार दूसरी बार में तीन या चार चार या चार पांच या चार छे या फिर पहली बार में पांच दूसरी बार में एक पहली बार में पांच दूसरी बार में दो या फिर पांच चार पांच पांच या फिर पा पहली बार में 6, दूसरी बार में 1 आई, पहली बार में 6, दूसरी बार में 2, पहली बार में 6, दूसरी बार में 3, पहली बार में 6, दूसरी बार में 4, या 6, 5, या फिर 6, 6, ये प्रोटल कुल संभावित प्रिणाम है, 36, इनके अलावा कुछ नहीं आएगा, किसी पास से को नहीं आएगा इसके अंदर से हमें होना है कि पांच किसी भी बार में नहीं आएगा इन प्रिणामों में से ऐसे कितने प्रिणाम हैं जिनके अंदर पांच एक बार भी नहीं है इनके अंदर पांच एक बार भी नहीं हो यहां पर देखिए एक, दो, तीन, च्यार, शोड़ देते हैं, ये पांच, पांच की सियांपर है, शे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंद्रे, सोड़े, सतरे, अठारे, उनिस, बीस, 21, 22, 23, 24, 25, 25 परणाव ऐसे हैं, जिनके अंदर एक बार भी पांच नहीं है, तो हम पहले पार्ट के लिखेंगे, कि प्राइप्ता पी, पांच, किसी बीवार में नहीं आएगा, इसकी प्राइप्ता क्या होगी, इसकी अनुकुल परणाम है, 25, अभी मैंने काउंट की रहे, 25, बाट एक कुल सम्भाइप्त परणाम है, 36, यह होगा है, बेस्ट पार्ट, इसकी पार्ट है, पांच कम से कम एक बार आएगा, पी, पांच, कम से कम, एक बार, अब देखिए, 36 परणामों में से, कितने परणाम हैं से, जिनके अंदर पांच, कम से कम एक बार, या दो बार है, एक, दो, टीन, च्यार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और एके 11, 11 परणाम है, से, कम से कम एक बार है, परणुक्ल परणाम हो जाएएंगे, प्रुक्ल संभाइप्रणाम, 36, तो ग्यार है बटे, 36, तो यह हो जाएगा मारा अंसर, आप पहले पार्ट से अंदाजा लगा सकते हैं कि कुल संभाइद परणामे 36, 36 में जिए 25 परणामे सेजिन के अंदर 5 नहीं है एक बार भी तो ऐसे कितने परणामे सेजिन के अंदर 5 होगा, 11, 36 गटा 25 यनि 11, तो आप काउंट भी कर सकते हैं, 11, तो आपको आपको यह सारा च कर सकते हैं, धन्य बाद